Pele the birth of a legend कहानी है ब्राज़ील के महान फुटबॉल खिलाड़ी Edison nacimiento की, जिसे पेले के नाम से जाना जाता था और उसका निकनेम डीको था। कैसे सतारह साल का लड़का इतिहास रचता है और ब्राज़ील को 1958 के वर्ल्ड कप में जीत दिलाता है। कहानी शुरू होती है 1958 के वर्ल्ड कप से आठ साल पहले डीको नासिमेंटो से। वो बचपन में जूते पॉलिश करता है, तभी उसके दोस्त उसे खेलने के लिए बुलाते हैं। वो कपड़े का फुटबॉल बनाते हैं और उसके साथ खेलते हैं और वो एक दूसरे से कहते हैं कि हम फुटबॉल को बाउंस नहीं करेंगे और वो ऐसे ही खेलते हैं। जब जूका डीको का छोटा भाई बॉल को नीचे गिरा देता है, तब वो उसे उठाकर कीचड़ में गिरा देते हैं और फिर सभी एक दूसरे के ऊपर कीचड़ फेंकने लगते हैं। जब वह इस हालत में घर जाते हैं तब डीको अपनी मॉम को बताता है कि जूका पानी में गिर गया था, पर तभी जूका कहता है कि तुम तो फुटबॉल खेल रहे थे। तब उसकी मॉम कहती है तुम बस जूते पॉलिश करो, क्योंकि उसे उसका फुटबॉल खेलना बिल्कुल भी पसंद नहीं होता। 1950 का football world cup final Brazil और उरुग्वे के बीच होता है। सभी रेडियो पर एक जगह इकट्ठे होकर मैच सुन रहे होते हैं। डीको अपने दोस्तों के साथ छत पर से मैच सुन रहा होता है और ब्राज़ील हार जाता है। सभी लोग दुखी हो जाते हैं और डीको के पापा की आंखें नम हो जाती हैं और वह रोने लग जाता है। ये सब डीको देख रहा होता है। जब डीको के डैड बाहर आते हैं तब डीको अपने डैड से कहता है कि मैं एक दिन ब्राज़ील के लिए वर्ल्ड कप जीत कर लाऊंगा, मैं वादा करता हूँ। तब डीको के डैड कहते हैं तुम बहुत अच्छे बच्चे हो, तुम अपनी माँ की बात सुनो और अपना पढ़ाई पर ध्यान दो और फुटबॉल के खेल से बिल्कुल दूर रहो। उसके बाद दोनों घर चले जाते हैं। नेक्स्ट डे डीको की मॉम उससे कहती है कि वो भी उसके डैड से एक मैच के दौरान ही मिली थी। उस दिन उन्होंने अपने सिर से पांच गोल किए थे। उसके बाद हमने शादी कर ली। तो मैंने उससे कहा कि तुम अगर अपना सिर ठीक रखना चाहते हो तो ये खेल छोड़ दो। और जब उनके घुटने में चोट लगी तो उन्हें बिना कुछ कहे ही निकाल दिया। न कोई इंश्योरेंस और न ही कोई काम। तुम्हें क्या लगता है तुम्हारे डैड क्लीनर बनना चाहते थे, पूरी ज़िंदगी टॉयलेट साफ करना चाहते थे? पर डीको का ध्यान वहाँ टेबल पर रखे केक पर होता है। उसकी मॉम किसी के घर में सफाई का काम करती थी। जैसे ही उसकी मॉम वहाँ से जाती है तो वो उठकर उस केक को खा लेता है, पर तभी वहाँ कुछ बच्चे आ जाते हैं। वो बात करते हैं ब्यूरो में बच्चों के लिए गली टूर्नामेंट हो रहा है। जोस अल्फानी कहता है दी ब्रिटो फाइनल में आने वाले हैं और उन्हें सैंटोस फुटबॉल क्लब के लिए खिलाड़ियों की तलाश है और जब वो मुझे स्टेफिनो की तरह खेलते देखेंगे मुझे क्लब में शामिल कर लेंगे। डीको कहता है मैं पुस्कास की तरह खेलूंगा और जोस अल्फानी कहता है मैं खेलूंगा मेजोला की तरह। तब डीको कहता है मैं पेले की तरह खेलूंगा। जोस अल्फानी कहता है ये पेले कौन है? डीको कहता है वास्को का गोलकीपर। वो सब उस पर हंसते हैं।
और कहते हैं उसका नाम बीले है। कौन ऐसा बेवकूफ़ है जो बीले को पेले कहेगा, हम इसको पेले बुला सकते हैं। गली टूर्नामेंट शुरू हो जाता है और डीको कहता है चलो इन घमंडी लोगों को मज़ा चखाते हैं कि हम कैसे खेलते हैं। जूका कहता है मैं नहीं खेलूँगा, मुझे मॉम की मार नहीं खानी। उसके बाद वो रजिस्ट्रेशन करते हैं और खेलने लग जाते हैं। उनका दोस्त यूरी उनके लिए ड्रेस बनाकर लाता है जो उसने अपनी माँ की बेडशीट से बनाई होती है। उन्हें सभी शूलेस कहते हैं और उन पर हंसते हैं क्योंकि उनके पास शूज़ नहीं होते। तब डीको कहता है हमें फुटबॉल शू चाहिए। तब उसका दोस्त कहता है उसके लिए पैसे कहाँ से आएंगे। फिर वो मूंगफली की कुछ बोरियां चुरा लेते हैं, उनके पीछे लोग भागते हैं पर वो बचकर निकल जाते हैं। फिर वो उस मूंगफली को बेच देते हैं। जोस अल्ताफिनी डीको के पास जूते पॉलिश करवाने आता है और उससे कहता है जूते चमकाने के कितने पेले। और पेले सुनते ही डीको को गुस्सा आ जाता है और दोनों में झगड़ा हो जाता है। जब डीको घर जाता है तो उसकी मॉम कहती है कि ये सब कैसे हुआ। तब डीको कहता है मुझे मेरी टीचर ने मारा। उसकी माँ कहती है कि कल मैं तुम्हारे साथ चलूँगी और उसने तुम्हें कैसे मारा। डीको कहता है मैं नहीं जा सकता क्योंकि नेक्स्ट डे उसका गली फुटबॉल का फाइनल होता है। तभी उसके डैड वहाँ आ जाते हैं और वो कहते हैं मैं इसकी टीचर से बात कर लूँगा। नेक्स्ट डे डीको जब अपने डैड के साथ जा रहा होता है देन उसके डैड उससे कहते हैं जब वह उसकी उम्र का था तो मैं भी झगड़ा करता था, खासकर तब जब बड़े बच्चे मुझे मेरे नाम से चिढ़ाते थे। लेकिन समय के साथ मैंने सीखा एक अच्छा खिलाड़ी जानता है कि झगड़ा असुरक्षा की वजह से होता है। समझने वाली बात यह है डीको, तो उस पर शर्मिंदा मत हो जो तुम हो। फिर वो इसके बारे में अपने दोस्तों को बताता है कि उसके डैड को पहले से सब पता था और उसने मुझे बचाया, और वो बहुत खुश होता है। तभी उसका दोस्त कुछ पुराने जूते ले आता है जो कि काफ़ी बड़े होते हैं। तभी मैच अनाउंस हो जाता है कि फाइनल शुरू होने वाला है। ये मैच किंग्स जिसके कप्तान जोस अल्ताफिनी और शूजलेस के बीच जिनके कप्तान पेले हैं। ये सुनकर डीको को गुस्सा आ जाता है पर उसके दोस्त उसे शांत करवाते हैं। उसके बाद मैच शुरू हो जाता है पर बड़े जूतों की वजह से वो अच्छे से नहीं खेल पाते और किंग्स की टीम गोल पर गोल करती जाती है। डीको देखता है उसके डैड भी मैच देख रहे हैं। फिर वो अपने जूते उतार कर फेंक देता है। लोग उस पर हंसते हैं कि जूतों के बिना फुटबॉल कैसे खेलेगा। फिर फुटबॉल उसके पास आती है और वो आंखें बंद करता है और याद करता है कि वो गली में कैसे खेलता है, फुटबॉल को ज़मीन पर नहीं गिरने देता था और उसी तरह से वहाँ पर खेलने लगता है। ये देखकर सभी लोग हैरान हो जाते हैं और वो गोल कर देता है। सभी तालियां बजाने लगते हैं। फिर सभी दोस्त अपने शूज़ उतार देते हैं। उसके बाद वो भी गोल पर गोल करने लगते हैं।
और सभी लोग पेले पेले चिल्लाने लगते हैं, पर डीको की टीम एक पॉइंट से हार जाती है। फिर वाल्दिमर दी ब्रीटो डीको के डैड को अपना कार्ड देते हैं और कहते हैं कि जब भी ज़रूरत हो कॉल कर लेना। तभी वहाँ पर वो लोग आ जाते हैं जिनकी मूंगफली उन्होंने चुराई थी। डीको और उसके साथी भागते हैं। बारिश लग जाती है, बाकी लोग नदी पार कर लेते हैं, पर डीको और उसका दोस्त इस साइड ही रह जाते हैं और नदी के साइड छोटी सी जगह होती है ज़मीन के अंदर और वो उसमें छिप जाते हैं, पर बारिश बहुत तेज़ होती है और वह जगह ढह ढह जाती है। डीको वहाँ से निकल जाता है, पर उसका दोस्त वहीं फंसा रह जाता है। डीको हेल्प के लिए चिल्लाता है, फिर कुछ लोग वहाँ आते हैं, उसे बाहर निकालते हैं, पर उसका दोस्त मर जाता है। वो अपनी मोम से रोते हुए कहता है, मैंने ही कहा था कि शू चाहिए और उसके लिए हमने मूंगफली चुराई, सब मेरी गलती है, वरना थियागो कभी नहीं मरता, सब मेरी गलती है, मैंने उसे मारा। डीको की मॉम कहती है, तुमने ये जानबूझकर नहीं किया। डीको कहता है, मैं अच्छा बच्चा बनूंगा, पढ़ूंगा और रोज़ स्कूल जाऊंगा। डीको के डैड अपनी वाइफ को वाल्दिमर दी ब्रीटो का कार्ड दिखाते हैं और वो उसे डेस्क में रख देती है। उसके बाद डीको अपने डैड के साथ क्लिनिक पर काम करने जाता है और वहाँ पर पेशेंट्स की गंदगी उठाता है। एक दिन जब दोनों बाहर बैठे होते हैं तब डीको के डैड आम के पेड़ को देखकर कहते हैं, जब मैं बच्चा था मेरे पास भी ऐसा ही एक आम का पेड़ था, मैंने खुद से सीखा कि फल के साथ कैसे प्रैक्टिस करते हैं, कच्चा शूट करने के लिए और पका हुआ बैलेंस करने के लिए। फिर वो आम के साथ खेलने लगता है, पर डीको ये सब देखता रहता है। अब वो रोज़ अपने डैड के साथ क्लिनिक आता है। एक दिन उसके डैड आम को किक करके डस्टबिन में डालने की कोशिश करते हैं, पर वो नहीं कर पाते। तभी एक आम किक से डीको के पास गिर जाता है, पर वो उसे किक करके डस्टबिन में डाल देते हैं। ये देखकर उसके डैड हंसने लगते हैं। फिर उसके डैड उसे आम के साथ प्रैक्टिस करना सिखाते हैं। उसके बाद डीको हर रोज़ प्रैक्टिस करने लगता है और वो बड़ा हो जाता है। एक दिन डीको की मॉम उसे खेलते हुए देख लेती है और थोड़ा हैरान हो जाती है। डीको अब आम के साथ प्रैक्टिस करके परफेक्ट हो गया होता है। उसकी मॉम उस कार्ड को निकालती है जो वाल्दिमर दी ब्रीटो ने दिया होता है और उसे कॉल करके बुला लेती है। वाल्दिमर दी ब्रीटो डीको को प्रैक्टिस करते हुए देखते हैं। फिर उसका डैड उसे पेड़ पर लगे आम को डायरेक्ट किक करके डस्टबिन में डालने को कहता है और वो इसे कर लेता है। फिर एक आम थोड़ा ऊंचा होता है और उसे ट्राई करने को कहता है। उसे देखकर डीको कहता है, ये तो बहुत ऊपर है। उसके डैड कहते हैं, इसे अपनी तरह से मारो, पर वो उसे हिट नहीं कर पाता। उसके डैड कहते हैं, अच्छी कोशिश थी, ज़रूर पूरी होगी। जब वह घर जाते हैं तो उसकी माँ उसे वाल्दिमर दी ब्रीटो से मिलवाती है। ब्रीटो कहता है, सैंटोस फुटबॉल क्लब में खेलने के बारे में क्या ख्याल है। वो अपने मॉम डैड को देखता है और खुश हो जाता है। उसके बाद डीको दी ब्रीटो के साथ वहाँ से चला जाता है और वहाँ पर उसकी प्रैक्टिस शुरू हो जाती है।
उनका कोच उनसे कहता है, फुटबॉल में कुछ भी आसान नहीं होता, जिस तरह से अपने घरों में खेला है उसे भूल जाओ और यहाँ पर तुम यूरोप की कुछ बेहतरीन टीमों की तकनीक को सीखोगे। कोच डीको को देखकर कहता है, मैं बिल्कुल ऐसे ही बेवकूफ़ वाली हरकतों के बारे में बात कर रहा था। जब सैंटोस क्लब में टीम्स की लिस्ट लगती है तो यूथ टीम में उसका सिलेक्शन हो जाता है, फिर उसकी प्रैक्टिस शुरू हो जाती है। कोच उसे कुछ पुराने मैच दिखाता है और कहता है, देख रहे हो ना, पुराने तरीकों की वजह से हम हार गए थे, देखो 54 के क्वार्टर फाइनल में हंगरी ने हमें कैसे हराया। उसके बाद डीको रोज़ रात को कोच के सिखाए तरीकों से प्रैक्टिस करता है, पर वो बॉल को नेट में नहीं डाल पाता। ये सब वाल्दिमर दी ब्रिटो देखता रहता है और डीको वहाँ से निराश होकर चला जाता है। जब वह ट्रेन का वेट कर रहा होता है तब वाल्दिमर दी ब्रिटो वहाँ आता है तो डीको से कहता है, क्या बात है, बहुत जल्दी हार मान गए। डीको कहता है, मिस्टर दी ब्रिटो आप यहाँ क्या कर रहे हैं? वो कहता है, ये सवाल तो मैं तुमसे पूछने वाला था। डीको कहता है, मैं अच्छा नहीं हूँ मिस्टर दी ब्रिटो, मैं औरों की तरह नहीं खेल सकता और अगर मैं अभी वापस नहीं गया तो मुझे फिर से टॉयलेट साफ करने होंगे। दी ब्रिटो कहते हैं, तो इसमें गलत क्या है? डीको कहता है, टॉयलेट साफ करने में। ब्रिटो कहते हैं, नहीं नहीं, दूसरों की तरह खेलने में क्या गलत है? डीको कहता है, मेरे खेलने का तरीका बहुत पुराना है। दी ब्रिटो कहता है, हाँ पुराना है, इसका इतिहास बहुत पुराना और शानदार है। डीको कहता है, तो फिर कोच उससे नफरत क्यों करते हैं? दी ब्रिटो कहता है, ये सब बहुत पहले शुरू हुआ, सोलहवीं शताब्दी की शुरुआत में। डीको हंसता है और कहता है, नहीं। देन द ब्रिटो उससे कहता है, ठीक है, अगर तुम्हें नहीं जाना, और जाने लगते हैं। तभी डीको से रोकते हैं और कहते हैं, मुझे जानना है। दी ब्रिटो कहता है, अफ्रीकन गुलामों के साथ पुर्तगाली ब्राज़ील आए, लेकिन अफ्रीकियों ने अपने इरादे बहुत मजबूत कर लिए थे और बहुत से लोग जंगल की तरफ भाग गए खुद को बचाने के लिए। भागे हुए गुलामों ने लड़ने के लिए एक तरह की मार्शल आर्ट कैपुया की बुनियाद झींगा को सीखा। गुलामी का अंत करने के बाद वो जंगलों से बाहर आए, पर कैपुया को हर जगह गैरकानूनी घोषित कर दिया गया। उस समय उन्हें झींगा की प्रैक्टिस करने के लिए फुटबॉल ही सबसे अच्छा तरीका लगा, वो भी बिना गिरफ्तार हुए। ये झींगा की सबसे अच्छी फॉर्म थी। इस तरह झींगा का विकास हुआ और इसे अपनाया गया। वो हमारा ही नहीं बल्कि हर ब्राज़ीलियन की ज़िंदगी का अहम हिस्सा बन गया। लेकिन 1950 के वर्ल्ड कप के बाद बहुत से लोगों ने ये माना कि हमारी हार का कारण झींगा स्टाइल है और हमारी अफ्रीकन विरासत से जुड़ी हर चीज़ के खिलाफ हो गए।
और जिस तरह से तुम्हारे कोच तुम्हारे खेल से जिंगा को निकालने की कोशिश कर रहे हैं, इसी तरह हम इसे अपनी ज़िंदगी से हमेशा के लिए निकालने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन तुम्हारे अंदर जिंगा बहुत मजबूत है डीको, तो तुम हमें दिखाओ जो तुम्हारे अंदर है। अगर तुम उसे बाहर लाते हो तो क्या कर सकते हो, या फिर तुम उस ट्रेन में बैठ सकते हो और ख़ुद को हमेशा के लिए भूल जाओ। फिर दी ब्रीटो वहाँ से चला जाता है और डीको भी उसके पीछे आ जाते हैं। अगले दिन जब वो खेल रहे होते हैं तब डीको दी ब्रीटो की ओर देखता है और वो खेलते हुए गिर जाता है। उसका कोच उसे बुलाता है और कहता है उठो। फिर उसे याद आता है जब वो अपने डैड के साथ प्रैक्टिस करता था और वो उठता है और डीको जिंगा स्टाइल में खेलने लगता है। वो फुटबॉल को हवा में उछालता है और गोल कर देता है। ये देख उसकी टीम खुश हो जाती है और वो जीत जाते हैं। फिर डीको का कोच उसे बुलाता है और पूछता है आखिर ये सब क्या था। देन डीको कहता है मुझे माफ़ कर दो। उसका कोच कहता है फिर से करो। देन डीको फिर से जिंगा स्टाइल में खेलता है और उसका कोच खुश हो जाता है। अगले दिन अखबार में अपना नाम पढ़कर वो खुश हो जाता है। डीको के डैड भी उसके मैच को टीवी पर देखते हैं और बहुत खुश हो जाते हैं। डीको हर रोज़ रात को प्रैक्टिस करता है और ये सब वाल्दिमर दे ब्रिटो देखकर खुश होते हैं। डीको अपने खेल से प्रो टीम में पहुंच जाता है और प्रो टीम का टॉप स्कोरर बन जाता है। पंद्रह साल के इस खिलाड़ी को देखने के लिए लोगों की भीड़ लग जाती है, स्टेडियम भर जाते हैं और अपने जिंगा स्टाइल से मैच खेलता है। उसके बाद डीको जब अपने घर आता है और अपने परिवार के लिए गिफ्ट लाता है। फिर डीको और उसके डैड रेडियो पर सुनते हैं कि 1958 के वर्ल्ड कप में किन किन खिलाड़ियों का चयन होने वाला है। और जब डीको नासिमेंटो का नाम लिया जाता है देन उसके डैड खुश हो जाते हैं। नेक्स्ट डे डीको के डैड उससे कहते हैं 1950 का वर्ल्ड कप जब से हम हारे हैं वो समय हमारे लिए बहुत ही शर्मनाक था, हमें बहुत शर्मिंदगी हुई, लोगों की उम्मीदें ख़त्म हो रही है, लेकिन तुम अब ये सब बदल सकते हो। उसके बाद वो डीको को एक शर्ट देता है और कहता है यूरी ने ये तुम्हारे लिए बनाई है जिस पर पेले लिखा हुआ था। पेले देखकर डीको कहता है पर इस नाम से तो वो अमीर लड़के मेरा मजाक उड़ाया करते थे। उसके डैड उससे कहते हैं जब वो तुम्हें झिंगा स्टाइल में खेलते देखते हैं तो वो तुम्हें इसी नाम से बुलाते हैं। डीको के डैड उससे कहते हैं कि सालों पहले जब मैं प्रोफेशनल फुटबॉलर बना तो बहुत खूबसूरती से झिंगा के साथ खेलना चाहता था, ब्राज़ीलियन गर्व से चिल्ला रहे थे, लेकिन जब मैं अपना शॉट लेने के लिए आगे बढ़ा मेरे दिमाग में शक पैदा हो गया और मेरा करियर ख़त्म हो गया। डीको कहता है पर क्यों? उसके डैड कहते हैं क्योंकि मैंने भरोसा छोड़ दिया। शक एक अच्छे झिंगा मूव को बहुत खतरनाक बना सकता है, लेकिन तुम्हें मुझसे भी ज़्यादा मजबूत बनना होगा डीको।
जब लोग तुम्हारे और तुम्हारे खेल के बारे में ऐसी वैसी बातें बोलें तो कभी बुरा मत मानना। डीको कहता है, आपकी बात समझ गया डैड। उसके बाद वो वहाँ से चला जाता है। 1957 में वो एक पार्टी में होते हैं और उसकी मुलाकात वहाँ पर दूसरे खिलाड़ियों के साथ होती है और उसे वहाँ पर जो सल्ताफिनी भी मिलते हैं। कोच फ्यूलो डीको से कहता है, भले ही तुम एक 16 साल के हो पर अब तुम इस देश के महान खिलाड़ी हो। तुम्हारी जिंगा स्टाइल सेंटोस में काम करती होगी पर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कभी नहीं टिक सकती। डीको कहता है, लेकिन कोच। पर उसका कोच कहता है, मुझे कुछ नहीं सुनना, ऐसा दोबारा नहीं होगा। कोच अपनी टीम को यूरोपियन स्टाइल में सिखाने की कोशिश करता है जो कि काफ़ी मुश्किल होता है। ड्रेसिंग रूम में उसका टीममेट उसे कहता है, आज कोच फाइनल लाइनअप चुनने वाले हैं, अगर तुमने झींगा दिखा दिया तो सब कुछ खत्म हो सकता है। डीको झींगा स्टाइल में खेलने की कोशिश करता है पर उसका घुटना टूट जाता है। रात को वो अपनी मॉम से बात करता है और उसे बताता है कि मेरे घुटने पर लगी है, डॉक्टर्स को भी नहीं पता मैं दोबारा खेल पाऊंगा या नहीं, मुझे स्कूल में ही रहना चाहिए था, मुझे माफ़ कर दीजिए। उसकी माँ कहती है, हमने ये फैसला मिलकर लिया था और हमारा फैसला बिल्कुल सही था। डॉक्टर उसे चेक करते हैं और कहते हैं बर्फ़ लगा कर रखो। एक खिलाड़ी डॉक्टर से पूछता है उसके बाद ये खेल पाएगा? डॉक्टर कहता है शायद अगला सीज़न। कोच कहता है इसे जल्दी से ठीक करो, अब रिप्लेस करने का टाइम नहीं है। वर्ल्ड कप शुरू हो जाता है और ब्राज़ील ऑस्ट्रेलिया को हराकर अभी भी मैच में अपनी जगह बनाए हुए था और इंग्लैंड के साथ उनका मैच टाई हो जाता है। इन मैचेस में डीको नहीं होता। ब्राज़ील के बहुत से खिलाड़ी चोटिल हो जाते हैं, ये सब डीको टीवी पर देख रहा होता है और उसके बाद कोच नासिमेंटो को खेलने के लिए तैयार कर लेता है। डीको को मेजोला की जगह खिलाया जाता है। ये देखकर उसके डैड खुश हो जाते हैं पर डीको का घुटना अभी भी ठीक नहीं हुआ होता। जब डीको मैदान में जाता है तो वो इधर उधर लोगों की भीड़ को देखने लगता है, तभी ये खिलाड़ी उसे खींचकर मैदान में ले आता है। ये मैच ब्राज़ील और सोवियत यूनियन के बीच होता है। मैच शुरू हो जाता है और सोवियत यूनियन आक्रामक तरीके से खेल रही होती है। ब्राज़ील की टीम पहला गोल कर देती है। सोवियत यूनियन के खिलाड़ी नासिमेंटो को धक्के मारते हैं जो उसके लिए परेशानी की वजह होती है क्योंकि उसका घुटना अभी भी ठीक नहीं होता और वो ये मैच जीत जाते हैं। उसके बाद ब्राज़ील सेमीफाइनल में पहुंच जाती है और उसका मुकाबला फ्रांस से होता है। दोनों का मैच शुरू हो जाता है और ये मैच डीको नासिमेंटो के डैड लाइव देख रहे होते हैं। पहला हाफ ख़त्म हो जाता है और सभी अंदर आते हैं, उन्हें कोच समझाता है कि कैसे खेलना है। ये सब डीको देख रहा होता है क्योंकि वो चोटिल होने के बाद एक भी मैच में अच्छे से नहीं खेल पाया और ना ही वो जिंगा स्टाइल में खेल रहा था। फिर वो जोज अल्ताफिनी से मिलता है और उससे कहता है, मैं तुम्हारी तरह नहीं खेल सकता, अगर तुम्हारा पैर ठीक हो गया तो तुम वापस चले जाओ। जोज अल्ताफिनी कहता है, मेरा पैर नहीं दिमाग खराब है। डीको कहता है, क्या? वो कहता है, मैं पूरी ज़िंदगी यूरोपियन बनना चाहता था, लेकिन जब मैं यहाँ आया मैंने महसूस किया कि मैं एक ब्राज़ीलियन हूँ और हमेशा रहूँगा। याद है उस दिन ब्यूरो में तुमने सबको दिखाया था कि ये हमारा हिस्सा है, द जिंगा, वो कमाल था, आज हमें उसी की ज़रूरत है। फिर सेकंड हाफ का मैच शुरू हो जाता है और ये मैच जीतने वाली टीम फाइनल में पहुंच जाएगी, जहां जीतने वाली टीम का मुकाबला स्वीडन से होगा। डीको यूरोपियन स्टाइल से खेलता है पर मैच अच्छा नहीं जाता। फिर डीको स्टेडियम में बैठे जोस अल्ताफिनी की तरफ देखता है। उसके बाद डीको जिंगा स्टाइल में खेलना शुरू कर देता है। वो गोल पे गोल करता है। ये देखकर उसके पिता खुश हो जाते हैं। उसके इस शॉट से कमेंट्री में उसकी तारीफ होने लगती है और वो ये मैच जीत जाते हैं और 1958 के वर्ल्ड कप फाइनल में पहुंच जाते हैं। फाइनल से पहले कोच टीम को ट्रेनिंग देने लगता है। डीको फ़ोन पर अपने डैड से बात करता है और उसके डैड उससे कहते हैं, मैंने सुना है कि एक लड़का तुम्हें पेले बुलाता है। डीको कहता है, जोस ने बुलाया, वो पागल है। उसके डैड कहते हैं, ये एक इशारा है, यही तुम्हारा समय है। डीको कहता है, लेकिन वो सिर्फ मेरे पीछे पड़े हैं, वो बहुत बुरे हैं और तेज़ भी। डीको के डैड कहते हैं, फ्रांस के खिलाफ तुमने खुद पर भरोसा किया था और अब तुम अपनी टीम में जोश भरो, जिससे वो खुद पर, ब्राज़ील और जिंगा पर भरोसा करने लगे। जब सभी ब्राज़ीलियन प्लेयर ब्रेकफास्ट कर रहे होते हैं तब डीको फुटबॉल उठाता है और उसके साथ खेलने लगता है। फिर कहता है, लाइट हाउस तक बिना बाउंस के। पहले सभी मना कर देते हैं पर बाद में तैयार हो जाते हैं। फिर सभी बॉल को किक करते हैं और होटल से बाहर जाने लगते हैं। ये सब देख रहे होते हैं। वो फुटबॉल को बिना बाउंस करते हुए ले जाते हैं और ये कोच भी देखता है। जब वो लाइट हाउस तक पहुंचने ही वाले होते हैं, डीको पानी में गिर जाता है। फिर उसे वो बाहर निकालते हैं और वापस चले जाते हैं। कोच सभी प्लेयर को इकट्ठा करता है और उनसे कहता है, फॉर्मेशन करना स्वीडन के लिए तो फ़ायदेमंद हो सकता है पर हमारे लिए तो बिल्कुल नहीं। मैंने आज जो होटल में देखा यही हमारा असली खेल है। ये सुनकर सभी खुश हो जाते हैं। फिर कोच कहता है, हम उनकी तरह एक जैसे नहीं खेल सकते, पर ये सच है और हम उनकी तरह एक जैसे दिखते भी तो नहीं हैं और यही हमारी असली पहचान है। हम सब में एक चीज़ कॉमन है, जिंगा, ब्राज़ील की खुशी और उसकी पहचान। और जब तुम मैदान में उतरोगे तो वो सब भूल जाना जो मैंने पिछले एक हफ्ते में बताया। मैं नहीं चाहता कि दुनिया ब्राज़ील को स्वीडन की तरह खेलता हुआ देखे, मैं चाहता हूँ कि वो ब्राज़ील को देखे जैसे हम हैं।
अगले दिन 1958 का वर्ल्ड कप फाइनल ब्राज़ील और स्वीडन के बीच होता है। डीको यूरी की दी हुई पेले वाली शर्ट भी पहन लेता है। मैच शुरू हो जाता है। स्वीडन की टीम पेले यानी डीको को रोकना चाहती है और उसे धक्के मारकर ज़मीन पर गिरा देती है। उसकी मॉम भी रेडियो पर मैच सुन रही होती है और स्वीडन अपना पहला गोल कर देता है। ये देखकर डीको के डैड थोड़ा सा परेशान हो जाते हैं। डीको स्टेडियम की तरफ देखता है, फिर बॉल उसके पास आती है और डीको जिंका स्टाइल में खेलना शुरू कर देता है और डीको पहला गोल कर देता है, जिसे ये सभी में खुशी की लहर दौड़ जाती है। उसके बाद ब्राज़ील एक और गोल कर देती है और सभी खिलाड़ी बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं और स्टेडियम में स्वीडन के प्रशंसक निराश हो जाते हैं। जैसे ही लास्ट गोल करते हैं डीको, वो नीचे गिर जाते हैं और ब्राज़ील ये फाइनल जीत जाती है। सभी खिलाड़ी डीको को उठा लेते हैं। उसके मोम डैड बहुत खुश होते हैं। पूरे ब्राज़ील में खुशी की लहर दौड़ जाती है। उसके बाद जब डीको अपनी मॉम डैड से मिले, देन उसके डैड ने उसका वादा याद कराया जो उसने आठ साल पहले अपने डैड से किया था कि वो वर्ल्ड कप जीतेगा। उस मैच के बाद डीको पूरी दुनिया में पेले के नाम से मशहूर हो जाता है। उसके बाद डीको ने ब्राज़ील को लगातार तीन वर्ल्ड कप जिताए और बहुत से रिकॉर्ड बनाए। डीको नासिमेंटो की ये एक biography movie है और इससे बहुत कुछ सीखने को मिलता है।